नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं TRENT लिमिटेड के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपके सामने रिजल्ट हैं कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखेंगे first number point total income को। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी पाँच सौ चवालीस दशमलव सात नौ करोड़ की। मार्च 22 क्वार्टर में ये हुई एक हजार तीन सौ बहत्तर दशमलव नौ सात करोड़ की और जून 22 क्वार्टर में टोटल इनकम हुई एक हजार आठ सौ छियालीस दशमलव नौ आठ करोड़ की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में इनकम दो सौ उनतालीस प्रतिशत बढ़ती हुई नजर आ रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम में 35% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में छह सौ चौहत्तर दशमलव आठ आठ करोड़ के एक्सपेंसेस थे। मार्च 22 क्वार्टर में एक हजार तीन सौ चौंसठ दशमलव छह चार करोड़ के एक्सपेंसेस हुए और जून 22 क्वार्टर में एक हजार सात सौ चौंतीस दशमलव दो आठ करोड़ के एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें एक सौ सत्तावन प्रतिशत की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में 27% एक्सपेंसेस में वृद्धि होते हुए नजर आ रही है। अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो बात करते हैं सिक्स नंबर पॉइंट की, profit oblique loss before tax की। जून 21 क्वार्टर में एक सौ तिरसठ दशमलव सात दो करोड़ के लॉस बिफोर टैक्स थे। मार्च 22 क्वार्टर में एक दशमलव दो आठ करोड़ के लॉस बिफोर टैक्स हुए और जून 22 क्वार्टर में एक सौ छियालीस दशमलव सात एक करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में एक सौ नब्बे प्रतिशत की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए नजर आ रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ग्यारह हजार पांच सौ बासठ प्रतिशत की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए दिखाई देती है। बात कर लेते हैं eighth number point net profit oblique loss for the quarter oblique period oblique year, यानी कंपनी के नेट प्रॉफिट की। तो जून 21 क्वार्टर में एक सौ अड़तीस दशमलव दो नौ करोड़ के नेट लॉस थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये बीस दशमलव आठ सात करोड़ के लॉस में कन्वर्ट हुए और जून 22 क्वार्टर में एक सौ चौदह दशमलव नौ तीन करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर एक सौ तिरासी प्रतिशत की वृद्धि ईयर ऑन ईयर में नेट प्रॉफिट में होते हुए नजर आ रही है। बात करिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में छह सौ इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात की जाए तो हमें कंपनी के ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट काफी ज्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का year on year quarter on quarter दोनों ही रिजल्ट्स हमें शानदार नजर आ रहे हैं। कंपनी के year on year quarter on quarter दोनों में ही परफॉर्मेंस बेहतर होती हुई दिखाई दे रही है। तो रिजल्ट्स काफी अच्छे आए हैं, प्रॉफिट काफी बढ़े हैं। धन्यवाद।